1993 में मैं इंट्रलिट तीन नाम के साहुत्त सब में शिर्कत लेने जर्मनी गई थी पहले बैठक अर्लैंगन कस्वे में हुई फिर बर्लिन में वहीं मुझे मेक्सिको की लेखिका मॉनेका मंसूर मिली कमाल के ओरत थी कोई सतही या बेहूदा बात करता तो कहती कि उसका कुचूर नहीं है उसका जन्म इतनी कम बार हुआ है कि परिश्कृत नहों पाया माफ कर देना चाहिए फिर हम खूब हसते हिंदुस्तान से मैं और खुश्वन सिंग थे और एक होटेल में ठहरे थे उन्होंने मुझे सीख दी कि पहली रात उसी होटल में खाना चाहिए अगले दिन से दूसरे ठोड ढूनने चाहिए बात मुझे जज गई और हम खाने की कमरे में पहुच गई उन्हें पूछा क्या प्योंगी तो मैंने उनकी तरह दियर के लिए हामी भर दे खाने की बारी आई तो उन्होंने अपने लिए बीफ मंगवाया जब मैंने कहा मैं शाकाहरी थी तो वही लाग बार सुना क्लीशे घास पूस खाती हो उन्होंने कहा और खुदी हूब हसे मैंने हसी काफी कोफ दूई पर हसकर कुछ दे बाद हसकर ये जरूर कहा जानवर नहीं कहती मर्द के भक्षण में इतराज है उन्होंने पूछा तुमारे चितकोब्रा में कितना सक्स है मैंने कहा जितना आप जिन्दगी भर नहीं कर पाएंगे अब तक तो ठीक था चलता हो किसम की नोग जोग चल रही थी तो उनका साहथ काविल बर्दाश्ट था पर जब बैरा बिल लेकर आया तो उन्होंने मुझे का यू पे तो मुझे काफी अजीब लगा कि मर्द और ओरत को डिनर पर बुलाए चाहे लिखित तौर पर नहीं और फिर उससे बिल अगा करवाएं खैर मैंने का इस कुंजूस कि सबको कुछ कुछ क्रीदना था मैं घर्वालों की सले मान कर कि मही में वहाँ बारिश नहीं होती मैं बर्साटी नहीं ले भी तो इस दोलादार बारिश हो होती है जब आपके शाता बर्साती नह हो तो मैंने सुचा वहीं से एक खरीद ली जाय तो हमें दुकान पर रुके तो मैंने सेल्सकर्स से कहा ये भारत के मशूर लेखक खुश्वन सिन्या ये मुझे बरसाती दिलवाने यहां लाएं अब इतनी मशूर हस्ती सस्ती चीज के बारे में तो सोच भी नहीं सकती लेहाजा महंगी से महंगी बढ़िया बरसाती दिख्लाएगी क्यों मॉनिका मॉनिका ने दोर दार हामी कोई और सेल्सकर्ड एक सेक उमगा महंगी बरसाती दिख्लाने लेगी खुश्वन सिंग का बुरा हाल शॉप के मारे बोल ना भूटा आबाना करके रह गए जब काफी बरसातियां देख लिए खुश्वन सिंग एपपलेक्सी के करीब पहुँच गए तो मॉनिका ने कान में कहा बस करो हार्ट फेल हो जाएगा तब मैने सेल्सकर्ड से कहा मैं सोच रही हूँ कि इतने बुज़र्ग आदमी से इतना महंगा तोफा नहीं लेना चाहिए प्लीज कोई सस्ती बरसाती दिख लाइगे अब कुश्वन सिंग का बोल फूटा मैं पैसे नहीं दूँगा जानती हूँ अरे मालू मैं यह बरसाती जो यह पहने हैं साट साल पहले ही जर्मनी से खरीदी थी पैसोट साल कुश्वन सिंग ने कहा जब ग्रैजुएशन किया था अब सेज गर्ल जोई हस पड़ी उसकी मजाग समझ में आया और मैंने अपने पैसों से एक काफी माम गुली सी परसाती खरी ली वहां हम दोनों का रचना पार्ट भी हुआ पार्ट के दोरान खुश्वन सिंग ने कुछ ऐसी बेशाओरी का इजहार किया कि मैं तो मैं तमाम नौजवान जर्मन श्रोता दंग रह गए लोगों के इसरार पर मैंने चितकोब्रा के अंशिंदी में पढ़े क्योंकि उसका जर्मन रुवाद हो चुका था तो एक छात्र ने जर्मन में उसका तारुफ करवा दिया था खुश्वन सिंग ने अंग्रेजी में काहनी पढ़ी जो अची ही रही होगी बस मुझे नहीं लगी और कुछ रोताओं को भी नहीं लगी मेरे पाफ के निस्बतन उनकी कहानी में तालियां कम बजे उसमें अंग्रेजी बोलने की महिमा बयान की गई थी जिससे हिंदुस्तानी भले बाग बाग हो जाएं अब जर्मन क्यों होंगे अग बबुला हो कुछवन सिंग बोले हिंदी एक दम दरिदर भाशा है उसमें पढ़ने का सबब दरिदर माई एक लड़के ने पूछा उसमें रैट और माउस दोनों के लिए एक ही लफज है चुहा हा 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 मैं कुछ कहती उससे पहले एक हिंदी जानने वाले जर्मन लड़के ने कहा मेरा ख़्याल था हिंदुस्तान में रैट नहीं होते सुवार एक के किसी ने फुसपुसा कर जोड़ा पर इतने साफ तलफ़ज में इस सुनाई दे गया भाषा अमीर गरीब नहीं होती मैंने कहा बोलने वाले होते हैं संस्कृति की हिसाब से भाषा में कम ज्यादा शब्द होते हैं एसकिमों भाषा में बार्फ के लिए सौ शब्द हैं अंग्रेजी में मैं कहा कह रही थी कि बीच जुमले खुश्वन सिंग तमक कर खड़े हो वो रुकें ही अगी हम उनसे कुछ चातर उनसे सवाल पूशना चाहते हैं आप जाएं एरलैंगन शहर के बीचो बीच एक तुर्की रेस्टरा था हर पार्टी वही होती थी बैठर खत्म होई तो गिदारी भोज उसी रेस्टरा में हुआ खुश्वन सिंग खुश थे कि सूर ना सही बीफ तो खाने को मिलेगा उससे पहले जब हम जर्मन मध्यस्त के साथ रचना पार्ट के लिए जा रहे थे खुश्वन सिंग के इसरार पर रात का खाना ऐसे रेस्टरा में खाने रुके जब मशूर जर्मन सासिज मिलते थे जब मैंने खाने से इंकार किया तो दोनों खुब हसे भूके पेट हसी बरदाश्ट करना जर्म मुश्किल होता है पर आखीर में हसी मैं बे नहीं जब खुद रेस्टरा का मैनेजर बियर के साथ मश्रूम और जीज का लजीज कीश लाया और बोला हमारे यहां से कोई भूका जाए हमारी और मेहमान दोनों की तोहीन है फिर बिताई की पुनम की रात का बैयान करूँ हुआ यह कि वहाँ एक सज्जन पूरी बर्लिन से आए हुए थै बर्लिन की दिवार हाल फिलाल गेरी थी पर पूरी और पश्च्मी बर्लिन के बीच अब भी दिवार से बड़ी खाय थी वही जो अमीरों और गरीबों के भी होती है यह सज्जन भी हमारी तरह ठटा कर हस रहे थे जैसे मैं मॉनिका और तीस्वी दुनिया के बाकी लोग सभी ने राइन वाइन को ज्यादा पी ले थी राइन वाइन की में हम जब 1988 में मैं सबसे पहले बहार गई थी युग उसलाविया गई और लोटते वे मैं कि रात में वाइन में स्ट्रॉबरी डाल कर रख देते थे और सुबह वाइन से लवालब स्ट्रॉबरी खाते थे तो क्या सुरूर रहता था सारा दिन पर हैंग ओवर कभी नहीं होता था राइन वाइन की खासियत है कि उससे हैंग ओवर नहीं होता रात के करीब 12 बजे एक खुराट जर्मन निटों का इतनी जोर से हसेंगे तो लोग पुलिस बुला लेंगे, इतनी रात को शोर करना मना है, हमने का वो सज्जन भी तो हसें, जवाब मिला वो पूरी बर्लिन से है, हमारे हसी के हमारा पूरा हाल है, उसी वाद किनी बंदों को उची आवाज में सि पुलिस नहीं पकड़ती, तो हम तीसरी दुनिया के बाशिंदों को क्या खा कर पकड़ेगी, दो सो साल तक हमारा कामी पुलिस को चकाना रहा है, खुश्वन सिंग के अलावा, उनके पिता राय बाहदूर थी, हंजी की घूज सुन, जो पूरी बर्लिन के सचंद है, वो भी हमारे पास आप पहुंचे, किसी ने पुलिस नहीं बुलाई, होटेल पहुंचने तक फिर वो खुराट जर्मन भी नहीं दी के, फिर हम जैसे मैंनी कहा, एरलेंगम से बर्लिन गये, बर्लिन निकनने से पहले, एरान से आयाब अधीब और शायर दौलत अबादी का जिकर जरूरी है, पता है आप लोग ने उनका नाम सुना है नहीं, बर सुनना चाहिए, अधीब ना मर्द होता है ना औरत, बस अधीब होता है, हलाकि दौलत अबादी सहब तब कि एरान के कायव वेमान औरतों से बात आखरे दिन वो रिवाय टूटी और क्या खूब टूटी पर वो किस्सा बर्लिंग पहुंचने के बाद हुआ, एरलेंगन में हम ये तक नहीं जानते थे कि उनकी कुछ रचनाओं का जर्मन तर्जुमा हो चुका था, इतना जरूर जानते थे कि उनकी रचनाएं क्योंकि इसलिए उन्हें भी गिरफतार करने लगी था, हलाकि अधालत ने साफ कहा था, उनका कोई जर्म नहीं है, जर्मनी आने से पहले वो दो साल जेल काट चुके थे, मकर हम लोगों को जब गुलाया गया तो सब को एक फैक्स भीजा गया था, जिसमें कहा गया था कि अपने शह इसलिए दौलतबादी को नहीं मिला, पहले सत्र में सब ने अपना वक्तवे पढ़ दिया, पर दौलतबादी का मौजूद नहीं था, उन्होंने बतलाया भी कि वहांपर FACTS नहीं उफलब था, तो मैंने यह लेक लगा लाया, पर जरमन जो होते हैं, वो काफी लकीर के फकीर होते हैं, बार-बार इस्रार करते ही चले गए, आप जानते ही हैं कि कभी-कभी इस्रार मार से भी ज्यादा भयानक होता है, तो दौलताबादी ने शीरी फार्सी में लए से बोलना शुरू किया हमने ऐसे सुना जैसे संगीत सुन रहे हैं मतलब तो कुछ पल्ले नहीं पड़ा उन्होंने एक मौतर्मा को जो उनके हिसाब से फार्सी से अंग्रीजी में अनुवाद कर सकती थी मंच पर उतार दिया था जब दौलताबादी बोल चुके उन मौतर्मा ने कहा शायर ने कुछ बेहत शायराना कहा उसका तरजुमा मैं नहीं कर सकती बहुत बाद में मैंने उनसे पूछा था आपने क्या पड़ा था उनका जवाब था अपना बायोड़ा तो अब बर्लिन चलते है बर्लिन में हम सभी भागिदारों को गाईट के रूप में कॉलिज का विद्यारती साथ दिया गया था मेरे साथ एक कमसिन लड़की थी पारिवारिक रूप से दुखी और अभाव ट्रस अब मालूम नहीं मेरी नियती है या उनकी मेरी सब मददगार और साथ इने ऐसी होती है जद्दो जहत करके अंग्रेजी में डिप्लोमा कर रही थी जिससे आगे चल कर दुभाश्य का काम पर सकी मैंनी एक बिन उससे ऑपरा जानी की क्वाइश जायल की उसी दिन उसका अंग्रेजी का इंतेहान था और सब सांस्कृतिक मंच, नुमाइशगर, सब कुछ पूली बर्लिन में थी ऑपरा भी, ऑपरा हुस भी तो उसने मुझसे पिलतजा की कि मैं रेल से चली जाओं और वो को इंतेहान दीकर स्टेशन के मुझे मिल जाएगी ठीक है मैं चली गई जानी को राजी हो गई तबस इतना पूछा कि साड़ी बिंदी चले गी उसने कहां बिलकुल उन्हें खुननस तुर्कियों से है हिंदुस्तानियों की इस्द करते हैं वैसे पश्चमी बर्लिन के बा नहीं से आते हैं उनके घरों में काम करने वाले लोग मगर फिर भी अब अगर सब कुछ पूर्वी बर्लिन में हो म्यूजियम ऑपरा हूस संगीत करे सब तो बंदा परश्चिम बर्लिन में क्या करें खुश्वन सिंग की तरह प्लेवा पड़े या मॉल में वक्त बरबाद करें तो इसलिए पूर्वी बर्लिन तो जाने ही होता था रफ्ता रफ्ता मैं आखरी दिन पर आ रहे हूं उसके तीन एहम करदार थे दौलत अबादी मॉनिका और मॉनिका अभी मॉनिका दो बार क्यों धीरज रखिए अभी पता जड़ा है जर्मनी में द्वित्य की प्रक्रिया में सैलानियों को भूत पूर्व कॉंसेंट्रेशन कैम्प का दौरा करवाना शाबल था सैयर कहने में मुझे इतराज हो रहा है मगर होती वो सैयर यह थी जहां हम ठहरे वे थे मॉबिट बर्लिन में मॉबिट में भी एक इमारत के तहकाने में यंद्रना अगर है था पहली मंजिर पर आला रसोई घर था और दूसरी उपर नाजियों की शांदार पार्टिया थे था हमें महां ले जाया गया मेरे दिमाग में बच रहा था कि सैला जादा आत्मतुष्ट या धोगी कौम मिलना मिश्किल है बस हम हिंदुस्तान ही उनसे बाजी मार सकते हैं तपाक से कही अमरीकन कंठों से निकला आज दे जीवस मैं जीव हूँ मानिका ने कड़क पर भर्राई आवाज भी कहा तो सना का खिचके मुझे भी पहली बार पर कहानी का असल आयान कुछ और था मैंने कहा न हम सबी लेकों के साथ एक साथिन थी मौनिका की साथिन का नाम भी मौनिका था वो दोनों काफी अंतरंग दोस्त बन गई थी पता नहीं आपस में क्या बत्याती रहती थी मैं खुद को सरहत से पाहर मट्राते पाती दुरश आफिर मौनिका मेरी दोस्त पहले थी वैसे दोरों के साथ यहां वहां गुमने में मज़ा जरूर आता था मगर फिर भी कुछ था जो मेरी पहुंच से पाहर था आखरे दिन जर्बन मौनिका और मेरी साथिन विदा लेकर चली गी हम बागे भागेदार लेख़ बच रहे थ जर्बन रिवायत के मताबक आखरी शाम समापन से पहले सर्वसमत्ती से एक प्रस्ताव पारित होता था यह वे दिन थे जब सेटनिक वर्सिज लिखने की को मुद्दा मिना इरान की खुमैनी ने सुल्मान रश्दी के खिलाव पत्वा जारी किया हुए था जिसमें हर सच् सुल्मान रुष्दी सख्थ निग्रानी में गोपनी जगह पर थे पर उनके अनुवादों को या प्रकाशकों को कोई पहरदारी मुहया ना थी कुछी दिन पहले जर्मनी से बाहर एक अनुवादत की हत्या हो गे थी सुल्मान रुष्दी और उनके सभी प्रकाशकों और अनुवादों को से हमदर्दी जद लाते हुए इरान की खुमैनी की हम निंदा करते हैं उन्हें चेताबनी देते हैं कि फत्वा वापिस ना लिया गया तो अन्जाम बहुत बुरा होगा सुनकर मेरे भूश वाकता हुए कोई अकल या इंसानियत का इतना बड़ा दुश्मन कैसे हो सकता है कि ये न जाने कि एरान के अदीब मेहमूद दौलताबादी वहां मौजूद थे और उनके मौजूद होने का मतलत था कि सर सम्मती से पारित प्रस्ताव को उनका समर्थन था अरे एक दिन पहले ही तो जन्मेन में मुद्धित उनकी रचनाओं का सर पर सत्र हो आता और आज आयोजक ही नहीं भागिदार अदीव और शायर भी इंसानियज और आक्षल के दुश्मन नजर आ रहे थे युक्साब गर्दन हिला हिला कर खुश हो रहे थे जब प्रस्ताव पढ़ा जा रहा था तब ही मैं सभागार में लगे माइक के बास पहुंशने प्रस्ताव पढ़कर जैसे ही सभापती ने एलान किया सब की सेहमत ही है ना हाथ उठाएं यहां कहें मैं खड़ी हो गए और जोर से चिला कर माइक पर कहा नहीं मैं सेहमत नहीं एजी घंगोर चुपपी पहले कभी सुनी न थी क्यों समझा कर बतलाईए उन्हेंने कड़वे तंस के साथ कहा गुसे के मारे मेरी नसे तड़क रहीं पर मैंने सहियात और कठोर स्वर में कहा आप अच्छी तरह जानते हैं इरान के अदीब महमूद दौरत अबादी हैं मौजूद हैं सब सम्मती से पारत होने का मतलब होगा उस प्रस्ताव को उनका समर्तन है तब इरान वापस जाने पर उनका क्या हश्र होगा क्या आप नहीं जानते इसमें संझाने के क्या है आप अकेले इसका विरोध नहीं कर सकती हूं कर सकती हूं बिलकुल कर सकती हूं कर रही हूं आप हम पर जबरन सर्फ सम्मती नहीं थोस्त रगते तब ही बगल से आवाज आई मैं मानिका मनसूर रजो चुप क्यों थी? बाद में उसने का है मैंने सुचा तुम्हें एकल विरुत का आनन लेने नू? जानती थी बिना सर्व संबती जर्मन लोग प्रस्ताव पास में गरते हैं, कुछ आवाजे आएं इनके डिसंट के साथ भी प्रस्ताव पास किया जा सकते हैं. नहीं, सभापती ने टपट कर कहा, हमारे प्रस्ताव हमेशा सरसंबती से पास होते हैं, फिस मुझ से मुखातिब हुए, प्लीज, अपने असहमती वापस ले लेजे, नहीं, मंच पर आसीन आयोजग आपस में गुफ्तगूर करने लगे, देर तक की, फिर पूछा, आपका ये अंतर निर्न है, जी, मेरी असहमती है और रहेगी, नहीं कहा, तब हम इस समेलन के बाद कोई प्रस्ताव पारित नहीं कर सकते हैं, हतोत्साहित आवाज में सभावती साहब कोई और प्रस्ताव ड्राफ्ट कर लिजे, किसी ने तंस के साथ का, ये कि हम फैसला करते हैं कि यहां बुलाकर लेखुकों का अपमान करेंगी, यकीनन सर्फ सम्मती से पारित हो जाएगा, मौनिका के सिवा कौन हो सकता था, मैं गोशना करता हूँ कि इस बार हम कोई प्रस हैं, मौनिका ने कहा, और हम चल दिये, उसी रात मौनिका को फ्लाइट लेकर घर वापस जाना था और मुझे आस्ट्रिया, अभी तो वो और मैं अपने पसंदीता कैफे में पस्रे काफी पी रहे थे, मुझे बिना हैंडल के चोड़े मुह वाले पैमाने में काफी परोसने का तरीका बहुत पसंद था, दोनों हाथों के पीच पकड़ने से मुझे साथ हाथ भी गर्मा जाते थे, और अपना ददिहाल याद आ जाता था, जब दोनों हाथों में गिलास थाम, चायर सुड़ की जाती थी, तब ही दौलत अबादी महां आ गया, आते रहते थे, हमसे बाजिब दूरी बना मेज पर बैठने थे, आज उधर जाने के बजाए हमारी मेज पर आ गए, शर्मील मुस्कराहट के साथ अंग्रेजी में पूछा, यहां बैठ सकता हूंगे, हम सतर होकर बैठ गए, मैंने एक और काफी काउटे दे दिया, काफी आने से पहले उन्हें आप दूनों के साथ तस्वीर खिचवा सकता हूंगे, शरूर, हम दूने ने काफी अचरच के साथ कहा, और उन्हें अपने साथ आय यूबक को इशारा किया, पर उसने चित उतार लिया, काफी आ गई, प्याला मोट से लगा, उन्होंने धी में से कहा, शुक्रिया, शर्फ हूं, दौलताबादी एरान के अलिगों में सबसे उंचे पायदान पर है, लोग सवाल करते हैं तो ये, उन्हें अब तक नोबेल के नहीं मिला, पर फिर भी, ये एक समझने की बात है, उसके बावजूद, उनका एक उपन्यास, दक्रनल, पूरी दुनिया की सभी जबानों में अमितित होकर चप चुका है, पर फारसी में एरान में बने हैं चपा, क्योंकि उसमें जो लिखा गया है, जो मजभब के कठमुलापन के दौरान जो कुछ हुआ, वो इतना जो सच है, वो इतना निर्मम है, उसको पढ़ना बरताष्ट नहीं कर सकते हैं, इसलिए आज त कोई उज्र भी नहीं गया, कभी कुछ भी नहीं गी कि वो फारसी ने चपे, कभी में की काम आपाई थी मुझे इसका फक्ट है, एक बात जरूर मैंने उसे पूछी थी कैफे में, कि अगर वापस एरान इस सर्फसमती से पास हुए, प्रस्ताव के बाद जाते तो क्या होता उन्हें बड़े आराम तसल्ली से कहा था, वो मुझे मार देते, नहीं कहा, कि फिर आप कुछ बोले क्यों नहीं, आपके कुछ कहा क्यों नहीं, और उन्हें का चुपी सबसे बड़ा हत्यार होती है, फिर मैंने बहुत दीमे से पूछा, मगर यहां कहां काम आई आपके, उ अपने विरूद किया नहीं, और सच अगर वो चुपना रहते, तो मैं अकेले खड़े होकर विरूद करने की शायद हिमत न कर पाते हैं, एक बात अभी बदलानी रहे गी है, इंतजार जिसका हो रहा है, दो मानिगाओं की गानी, उन से गिदा लेकर बाहर निकले तो मानिका ने कहा, चलो साथ, बगार में बैठते हैं, फिर निकलना होगा मिझे, मैंनी कहा, मानिका होस नहीं आ रही है, वो अपने भीतर डूप गई, देर तक चुप रहे हैं, क्या हुआ, उसका नाम नहीं लोना चाहिए तब, और क्यों उसके बारे में जानना चाहती हो, अतल गहराई से आवाज आई, मैं चुप रही, हाँ कहनी में सुपोछ हो रहा था, और ना कहना चूट होता, अब बतला सकती हो, क्योंकि तो मुझे से कभी नहीं बिलोगी उसने लंबी सांस खीच कर कहा, मज़ उसने पहले दिन ही बतला गया था, उसके पिता नागजी अफसर थी, दूसरों का हुक्म बचा लाने भर वाले नहीं, काफी उंचे पत परूँ, वो ऐसा रास था, जिसकी उनके परिवार में कोई कलपना भी नहीं कर सकता था, जब उन पर युद अप्रादी की तरह मुकत्मा चला, तब उनके असली नाम और काम का रास खुला, तब तक उन्हें कैंसर हो चुका था, मानिका के बड़े जवान भाई ने सुनते ही खुदकशी कर दे, मा ने तलाक लिए, उनकी संगीन हालत और उम्र को देखते वे, उन्हें जेल से बड़ी कर दिया दे था, अब पची थी मानिका, मानिका को फैसला ले रहा था, उन्हें मरने के लिए अकेले छोड़ दे या मौत होने का गुंदी देखभाई परे, उसने दूसरा रासर चुना, पर वो एतने बड़सों बरस से जीते चले जा ले थे, और मानिका की देखभाई कर ले थे, मुझे उसे साथेन और सहेली की तरह कुबूल करने में खुच से काफी लड़ाई करने पड़ी, उस दिन जब हम कांसेंट्रेशन कैम गए थे, तो उसे साथ आने से मना कर दिया था, पर मैं पता नहीं क्यूं, उससे नाराज नहीं रह पाई, बल्कि उसकी इस्सत कटे ज़ मैंने उसे बाहों में भड़ लिया और तेर तक हम चुब पैटे रहे, खुदा की माहर हम फिर कभी नहीं में झाल